नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे India women versus Australia women के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच की Dream11 Team और Dream11 Prediction के बारे में। देखो भाइयों, इस सीरीज के दो मैच ऑलरेडी खेले जा चुके हैं। पहला मैच इंडिया वुमेन की टीम ने जीता और दूसरा मैच ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने जीता। और ये जो तीसरा मैच है ये फाइनल मैच है। जो टीम ये मैच जीतेगी वो सीरीज जीत जाएगी। तो ऐसे में इंडिया वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन दोनों टीमें फुल स्ट्रेंथ के साथ ये मैच खेलने वाली है। लेकिन इस मैच के अंदर कुछ ऐसे प्लेयर है जो आपके लिए ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल रह सकते हैं, उनके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा doctor DY Patil sports academy Navi Mumbai के ग्राउंड के ऊपर। आज यानी 9 जनवरी को शाम को 7 बजे ये मैच स्टार्ट होगा। सबसे पहली बात, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। लाइक करना बिल्कुल फ्री और आपको ऐसी कमाल कमाल की वीडियोज मिलती रहेगी, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और साथ ही देखो दोस्तों, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी वो आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं और सबसे पहले हम देख लेते हैं पहला जो टी ट्वेंटी मैच इन दोनों टीमों के बीच इस सीरीज में खेला गया था ना, उसकी हमें क्या ड्रीम टीम देखने को मिली थी। उसकी हमें कुछ ऐसी ड्रीम टीम देखने को मिली थी। देखो भाइयों, ये जो दो टी ट्वेंटी मैच ऑलरेडी इस साल खेले जा चुके हैं ना इस सीरीज के अंदर, ये दोनों के दोनों match doctor DY Patil sports academy Navi Mumbai यानी इसी ग्राउंड के ऊपर खेले जा चुके हैं। पहले टी ट्वेंटी मैच के अंदर ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने पहले बैटिंग करते हुए 141 रन बनाए 10 विकेट पे और इंडिया वुमेन की टीम ने 145 रन बना के 9 विकेट से मैच जीत लिया। और अगर उस मैच के अंदर ड्रीम टीम की बात करें तो कुछ ऐसी ड्रीम टीम देखने को मिली थी जिसमें ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से बेथ मूनी ने 17 रन बनाए, अलीसे पेरी ने 37 रन, फोइबे लिचफील्ड ने 49 रन बनाए और जॉर्जिया वारम को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक वाली टीम में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से Beth Mooney, Ellyse Perry, Phoebe Litchfield और जॉर्जिया वारम देखने को मिली थी। वहीं उस मैच में अगर हम इंडिया की तरफ से बात करें तो स्मृति मंधाना ने चौवन रन बनाए, शेफाली वर्मा ने चौसठ रन, तितस संधू को चार विकेट मिले, श्रेयंका पाटिल को दो विकेट, दीप्ति शर्मा को दो विकेट, रेणुका सिंह ठाकुर को एक विकेट और अमनजोत कौर को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में इंडिया वुमेन की तरफ से स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, दीप्ति शर्मा, अमनजोत कौर, रेणुका सिंह ठाकुर, श्रेयंका पाटिल और तितस संधू देखने को मिले थे। और उस मैच के अंदर कप्तान बनी थी तितस संधू चार विकेट के साथ और वाइस कप्तान बनी शेफाली वर्मा चौसठ रनों के साथ। ये आपको फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच की ड्रीम टीम देखने को मिली थी जो इंडिया वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बीच खेला गया था इसी ग्राउंड के ऊपर। अब इस मैच के अंदर एक चीज देखो, फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच के अंदर इंडिया वुमेन की टीम ने पहले बॉलिंग करते हुए नौ विकेट से मैच जीत लिया था।
अब जो दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला गया था ना, उसकी आपको कुछ ऐसी ड्रीम टीम देखने को मिली थी जिसने फर्स्ट रैंक हासिल की थी। और दूसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर क्या हुआ, दूसरे टी ट्वेंटी मैच में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने टॉस जीत के पहले बॉलिंग चूज की और उस मैच में इंडिया वुमेन की टीम 130 रन बना पाई 8 विकेट पे, ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने 133 रन बना के 6 विकेट से मैच जीत लिया। और उस मैच के आपको फर्स्ट रैंक की कुछ ऐसी टीम देखने को मिली जिसके अंदर अगर हम टॉप परफॉर्मर की बात करें तो ऋचा घोष ने 23 रन बनाए, दीप्ति शर्मा ने 30 रन बनाए, 2 विकेट लिए, पूजा वस्त्रकर को 9 रन बनाए, 1 विकेट लिया, श्रेयंका पाटिल को 1 विकेट मिला। और टीम इंडिया की तरफ से ऋचा घोष, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्रकर और श्रेयंका पाटिल आपको ड्रीम टीम में देखने को मिली थी। वहीं उस मैच में अगर हम ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से बात करें तो आयशा हेली ने 26 रन बनाए, अलिसे पेरी ने 34 रन, किम गार्थ को 2 विकेट मिले, एशले गार्डनर ने 1 विकेट लिया, 7 रन बनाए, अनाबेल सदरलैंड को 2 विकेट मिले, जॉर्जिया वारम को 2 विकेट मिले और ताइला मैग्राथ ने 19 रन बनाए। और आपको ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से फर्स्ट रैंक की टीम के अंदर Alyssa Healy, Ellyse Perry, Annabel Sutherland, Ashleigh Gardner, Tahlia McGrath, Georgia Wareham और किम गार्थ देखने को मिले थे, जिसमें कप्तान बनी थी दीप्ति शर्मा 30 रन और 2 विकेट के साथ और वाइस कप्तान बनी थी जॉर्जिया वारम 2 विकेट के साथ। ये आपको दूसरे टी ट्वेंटी मैच की टीम देखने को मिली थी जिसने फर्स्ट रैंक हासिल की थी और ये दोनों के दोनों टी ट्वेंटी मैच इसी ग्राउंड के ऊपर खेले गए थे। अब आप दोनों मैचों के अंदर एक चीज देखो, जिस मैच के अंदर इंडिया वुमेन की टीम ने पहले बॉलिंग की ना, उस मैच में इंडिया वुमेन के 7 प्लेयर ड्रीम टीम में आए और 4 प्लेयर ऑस्ट्रेलिया वुमेन के ड्रीम टीम में आए। और जिस मैच में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने पहले बॉलिंग की ना, उस मैच में ऑस्ट्रेलिया वुमेन के 7 प्लेयर ड्रीम टीम में आए और 4 प्लेयर इंडिया वुमेन के ड्रीम टीम में आए और दोनों के दोनों मैच सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करने वाली टीम ने जीते। यानी एक चीज तो क्लियर है कि टॉस होने के बाद टीम बॉलिंग चूज करेगी और जो टीम पहले बॉलिंग करेगी उसको थोड़ा एडवांटेज रह सकता है, उसके बॉलर को थोड़ा एडवांटेज रह सकता है। तो आप पहले बॉलिंग करने वाली टीम के फेवर में कुछ ग्रैंड लीग की टीमें बना सकते हो। बाकी ये दूसरे टी ट्वेंटी मैच की ड्रीम टीम है, ये पहले टी ट्वेंटी मैच की ड्रीम टीम, आप इससे भी आइडिया ले सकते हो। अब देखो दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं टीम इंडिया वुमेन की आपको क्या प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है। देखो भाइयों, प्रिडिक्टेड प्लेइंग 11 हो सकता है प्लेइंग 11 में किसी एक दो प्लेयर का चेंज भी हो जाए, तो उसके बारे में आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। बाकी अगर हम बात करें टीम इंडिया वुमेन की तरफ से तो स्मृति मंधाना और शेफाली वर्मा ओपनर, 3 नंबर पे जेमाइमा रोड्रिग्ज, ये 3 प्लेयर होगी टॉप ऑर्डर की बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो हरमनप्रीत कौर, दीप्ति शर्मा, ऋचा घोष, अमनजोत कौर और पूजा वस्त्रकर तक बैटिंग कर लेती है। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो तितस संधू एक बॉलर, रेणुका सिंह ठाकुर दूसरी, श्रेयंका पाटिल तीसरी बॉलर, पूजा वस्त्रकर चौथी, अमनजोत कौर पांचवी और दीप्ति शर्मा छठी बॉलिंग ऑप्शन। टीम इंडिया के पास ये 6 बॉलिंग ऑप्शन है, जिसमें से अगर हम बात करें तो दीप्ति शर्मा ने दोनों मैचों के अंदर विकेट निकाले हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो श्रेयंका पाटिल ने दोनों मैचों के अंदर विकेट निकाले। उसके अलावा शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना ने एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। बाकी देखो दोस्तों, अगर आप डिफरेंशियल प्लेयर की बात करो ना तो हरमनप्रीत कौर डिफरेंशियल है, क्योंकि इस प्लेयर का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया वुमेन के खिलाफ हमेशा ही अच्छा देखने को मिलता है। अब मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं। देखो ये है पहले टी ट्वेंटी मैच के अंदर टीम इंडिया का बॉलिंग सिनेरियो और ये है दूसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर टीम इंडिया का बॉलिंग सिनेरियो। पहले मैच में रेणुका सिंह ठाकुर ने चार ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। पूजा वस्त्रकर को विकेट नहीं मिला। तितस संधू ने चार ओवर की बॉलिंग की, चार विकेट लिए। श्रेयंका पाटिल ने तीन पॉइंट दो ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट लिए। दीप्ति शर्मा ने चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट लिए और अमनजोत कौर ने दो ओवर की बॉलिंग की और एक विकेट लिया। और आप देखोगे इंडिया वुमेन के ऑलमोस्ट पांच बॉलर ने विकेट निकाले थे, जिसमें से सबसे ज्यादा विकेट तितस संधू ने निकाले थे, चार विकेट। अब दूसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर इंडिया वुमेन की टीम ने सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग की थी, तो इंडिया वुमेन की तरफ से श्रेयंका पाटिल को एक विकेट मिला, दीप्ति शर्मा को दो विकेट मिले और पूजा वस्त्रकर को एक विकेट मिला, यानी मात्र तीन ही बॉलर विकेट निकाल पाए थे। यानी सिंपल सी बात है, अगर टीम इंडिया पहले बॉलिंग करे तो इंडिया के पावर प्ले के पेसर रेणुका सिंह ठाकुर और तितस संधू थोड़े क्रूशियल रह सकते हैं ग्रैंड लीग के अंदर। अगर इंडिया सेकंड इनिंग में बॉलिंग करे तो दीप्ति शर्मा हो गया, श्रेयंका पाटिल हो गया, ये प्लेयर क्रूशियल रह सकते हैं। या आप इंडिया के दोनों जो टी ट्वेंटी मैच खेलेंगे उनका बॉलिंग सिनेरियो यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे अगर हम टीम इंडिया की प्लेयरों की रिकॉर्ड की बात करें तो स्मृति मंधाना लेफ्टी बैट्समैन है, पहले मैच में चौवन रन, दूसरे मैच में तेईस रन, डिसेंट फॉर्म में है, लेकिन right arm off break spinner से खतरा रह सकता है। और सामने वाली टीम में right arm off break spinner है एशले गार्डनर, जो कि पूरे चार ओवर की बॉलिंग भी करेगी और चार या पांच नंबर में बैटिंग करने भी आएगी। उसके बाद हमारे पास है शेफाली वर्मा, राइटी बैट्समैन है, पहले मैच में चौसठ रन, दूसरे मैच में एक रन। उसके बाद हमारे पास है Jemimah Rodrigues, right handed batsman है, छह और तेरह रन बनाए दोनों मैचों के अंदर। देखो दोनों मैचों के अंदर रोड्रिग्यूज का इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन काफी टेक्निकल प्लेयर है, ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल निकल के आ सकती है। उसके बाद हमारे पास है हरमनप्रीत कौर, राइटी बैट्समैन है, पहले मैच में बैटिंग नहीं आई थी, दूसरे मैच में छह रन बनाए थे। लेकिन एक बात बता दूं, अगर आप पूरी टीम इंडिया वुमेन का स्क्वाड देखोगे ना और हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे ना, तो हरमनप्रीत कौर का रिकॉर्ड सबसे ज्यादा आउटस्टैंडिंग है ऑस्ट्रेलिया वुमेन के खिलाफ। उसके बाद हमारे पास है Deepti Sharma, lefty batsman, off break bowler है, पहले मैच में दो विकेट थे, दूसरे मैच में तीस रन दो विकेट थे, यानी दोनों मैचों में विकेट निकाले, प्लस बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकती है और सेफ कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का भी ऑप्शन है दीप्ति शर्मा। उसके बाद हमारे पास है ऋचा घोष, राइटी बैट्समैन है, विकेट कीपिंग करती है, पहले मैच में बैटिंग नहीं आई थी, दूसरे मैच में तेईस रन बनाए थे। यानी सिंपल सी बात है, अगर टीम इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे तो ऋचा घोष की बैटिंग आने के ज्यादा चांसेज है एज कंपेयर टू अगर टीम इंडिया सेकंड इनिंग में बैटिंग करे तो। उसके बाद हमारे पास टीम इंडिया की तरफ से अमनजोत को righty batsman, right arm medium pacer है, पहले मैच में एक विकेट था, दूसरे मैच में कोई खास परफॉर्मेंस था नहीं। पूजा वस्त्रकर की बात करें, पहले मैच में फ्लॉप थी, दूसरे मैच में एक विकेट निकाला था पूजा वस्त्रकर ने, तो यहाँ पे पूजा वस्त्रकर सेकंड इनिंग के अंदर इंडिया बॉलिंग करे थोड़ा क्रूशियल रह सकती है। उसके बाद हमारे पास है श्रेयंका पाटिल, ऑफ ब्रेक बॉलर, पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में एक wicket. Renuka Singh Thakur right arm fast medium pacer, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में zero wicket. Titas Sandhu right arm fast medium pacer, पहले मैच में चार विकेट और दूसरे मैच में कोई विकेट नहीं निकाल पाई थी। हालांकि इंडिया वुमेन की टीम अगर चेंज करेगी तो साइका इशाक को इस मैच में मौका दे सकती है, जो कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, और साइका इशाक इस ग्राउंड के ऊपर आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड कैरी करती है, और अगर साइका इशाक खेले तो आप ग्रैंड लीग के अंदर आंख बंद करके ट्राई कर लेना। अब इंडिया वुमेन की तरफ से सेफ ऑप्शन अभी दिखा देता हूं आपको, जो बिल्कुल फॉर्म में चल रहे हैं। एक तो श्रेयंका पाटिल, दोनों मैचों में विकेट निकाला। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आप दीप्ति शर्मा दूसरा, शेफाली वर्मा तीसरा, स्मृति मंधाना चौथा और हरमनप्रीत कौर पांचवा। ये पांच सेफ है, लेकिन जमाइमा रोड्रिग्ज ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल। अगर इंडिया वुमेन की टीम पहले बॉलिंग करे तो रेणुका सिंह ठाकुर, तितास संधू में आप किसी एक या दोनों को मौका दे सकते हो। बाकी देखो दोस्तों, जब आगे हम टीम बनाएंगे तब मैं आपको और प्लेयरों के बारे में ज्यादा डिटेल में क्लियर कर दूंगा। अब अगर हम ऑस्ट्रेलिया वुमेन की प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें, देखो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से आई अलीसा हेली और बेथ मूनी ओपनर, तीन नंबर पे ताइला मैग्राथ, ये तीन प्लेयर होगी टॉप ऑर्डर की बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Ellyse Perry, Ashleigh Gardner, Phoebe Litchfield और ग्रेस हैरिस और अनाबेल सदरलैंड तक बैटिंग कर लेती है। और बॉलिंग की बात करें तो Megan Schutt, Kim Garth, Georgia Wareham, Annabel Sutherland, उसके बाद एशले गार्डनर, ये है पांच बॉलर। छठा बॉलिंग ऑप्शन की टीम ताइला मैग्राथ को भी यूज कर सकती है, कभी कभार अलीसे पेरी को भी यूज कर सकती है। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सिनेरियो दिखाऊं ना, तो ये पहले टी ट्वेंटी का बॉलिंग सिनेरियो, ये दूसरे टी ट्वेंटी का बॉलिंग सिनेरियो है। पहला टी ट्वेंटी मैच इनकी टीम नौ विकेट से हार गई थी, तो इनके एक ही बॉलर जॉर्जिया वारेम को एक विकेट मिला था, बाकी सारे बॉलरों को विकेट नहीं मिला था। और पहले टी ट्वेंटी मैच के अंदर इनकी टीम ने सेकंड इनिंग के अंदर बॉलिंग की थी। अब दूसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर इनकी टीम ने फर्स्ट इनिंग के अंदर बॉलिंग की थी और आप देख सकते हो इनके भी चार बॉलरों ने विकेट निकाले थे, जिसमें से किम गार्थ ने चार ओवर की बॉलिंग की दो विकेट लिए, एशले गार्डनर ने चार ओवर की बॉलिंग की एक विकेट लिया, अनाबेल सदरलैंड ने चार ओवर की बॉलिंग की दो विकेट लिए और जॉर्जिया वारम ने चार ओवर की बॉलिंग की और दो विकेट लिए। हालांकि मेगन शूट जो कि इनकी मेन बॉलर है, जिसने दोनों मैचों में चार चार ओवर की बॉलिंग की है, अब तक विकेट से खाता खोल नहीं पाई है। लेकिन एक इंटरेस्टिंग चीज है कि मेगन शूट ने दोनों मैचों के अंदर चार चार ओवर की बॉलिंग की है और चार ओवर अगर फिर से इस मैच में डालती है तो ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रहेगी। और अगर बाई चांस मेगन शूट की जगह इनकी टीम डार्सी ब्राउन को मौका देती है तो ये भी ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल रह सकती है, क्योंकि बहुत कम बंदे ध्यान देंगे और आपको पता है अगर पूरे चार ओवर की बॉलिंग करती है ना तो चांसेस होते हैं विकेट लेने के। अब इनके प्लेयरों की रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं। अलीसा हेली है राइटी बैट्समैन, विकेट कीपर और कप्तान भी ऑस्ट्रेलिया वुमेन की। पहले मैच में आठ, दूसरे मैच में छब्बीस रन। देखो बैटिंग से तो कंट्रीब्यूट करेगी करेगी, साथ ही विकेट कीपिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकती है। उसके बाद बेथ मूनी है, लेफ्टी बैट्समैन है, सत्रह और बीस रन बनाए लास्ट के दो मैच में। लेकिन एक बात बता दूं, अगर आप head to head record compare करोगे ना इंडिया वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन की, तो बेथ मूनी का आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड है इंडिया वुमेन के खिलाफ, ये चीज ध्यान रखना। ताइला मैग्राथ है, righty batsman, right medium pacer है, पहले मैच में जीरो रन और जीरो विकेट, दूसरे मैच में उन्नीस रन बनाए और बॉलिंग नहीं की थी। उसके बाद हमारे पास है Ellyse Perry, righty batsman, right medium pacer है, पहले मैच में सैंतीस, दूसरे मैच में चौंतीस रन। ये प्लेयर थोड़ी बहुत बॉलिंग भी कर सकती है। और अगर ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम पहले बैटिंग करे तो आप अलीसे पेरी को एक आधी टीम में वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क ले सकते हो। उसके बाद हमारे पास है Ashleigh Gardner, righty batsman, off break bowler है, पहले मैच में फ्लॉप थी, दूसरे मैच में सात रन एक विकेट था। ये प्लेयर यहाँ पे आपके लिए एक सेफ कैप्टनसी का भी दावेदार है, क्योंकि तीन चार ओवर की बॉलिंग भी करेगी और बैटिंग करने का भी अच्छा खासा मौका मिल सकता है इसको। उसके बाद हमारे पास है फोइबे लिचफील्ड, लेफ्टी बैट्समैन है, पहले मैच में उनचास रन, दूसरे मैच में अठारह रन। देखो दोस्तों पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने पहले बैटिंग की तो लिचफील्ड की बैटिंग है, इसने उनचास रन बनाए। दूसरे मैच में ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम चेज कर रही थी तो मात्र अठारह रन बना पाई। यानी सिंपल सी बात है, अगर आप इस प्लेयर को ग्रैंड लीग में लेने का रिस्क ले रहे हो तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन की पहले बैटिंग हो तब रिस्क ले सकते हो।
उसके बाद हमारे पास है ग्रेस हैरिस राइटी बैट्समैन, ये पहले मैच में एक रन बनाया, दूसरे मैच में बैटिंग नहीं आई। उसके बाद हमारे पास है Annabel Sutherland, righty batsman, right arm medium pacer है, पहले मैच में बारह रन बनाए, विकेट नहीं लिया, दूसरे मैच में दो विकेट निकाले। उसके बाद हमारे पास ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से Kim Garth, right arm fast medium pacer है, पहला मैच नहीं खेली थी, दूसरे मैच में दो विकेट थे। जॉर्जिया वारम की बात करें तो लेग ब्रेक स्पिनर है, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में दो विकेट। मेगन शूट दोनों मैच में विकेटलेस रही, लेकिन दोनों मैचों के अंदर पूरे चार चार ओवर की बॉलिंग की है। उसका डार्सी ब्राउन ने एक मैच खेला जिसके अंदर विकेट नहीं मिला था। Jess Jonassen left arm orthodox spinner, अभी तक खेलने का मौका नहीं मिला है, लेकिन अगर जेस जोनासन को मौका मिलता है तो इस प्लेयर को मैं टीम के अंदर रखूंगा। हैदर ग्राम या अलाना किंग में से किसी को मौका मिलता है, अगर अलाना किंग को मौका मिलता है तो इसको मैं टीम में रख सकता हूं। ये आपको ऑस्ट्रेलिया वुमेन के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों, हम टीम की बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने Dream11 की एक सेफ टीम बनाई है जिसके अंदर विकेट कीपर में आयशा हेली, बैटिंग में एलिसे पेरी, स्मृति मंधाना, ऑलराउंडर में ताइला मैकग्राथ, एशले गार्डनर, दीप्ति शर्मा और अनाबेल सदरलैंड, और बॉलिंग में जॉर्जिया वारम, किम गार्थ, श्रेयंका पाटिल और तितस संधू को लिए। कप्तान एशले गार्डनर को बनाया, वाइस कप्तान दीप्ति शर्मा को बनाया। ये है मेरी सेफ टीम, जो परसेंटेज वाली टीम है, जो मैक्सिमम लोग बनाएंगे। इस टीम में एक आधा चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे अगर आप श्रेयंका पाटिल या तितस संधू पर रिस्क लो ना, तो शेफाली वर्मा या हरमनप्रीत कौर में किसी को मौका दे सकते हो। और तो अगर यहाँ पे आप ताइला मैकग्राथ पर रिस्क लो, उस केस के अंदर यहाँ पे आप बेथ मूनी या रिचा घोष में किसी को मौका दे सकते हो। एक दो पॉसिबल चेंज कर सकते हो। अब मैं आपको मेरी एक मेगा ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम दिखाता हूँ। ये है सेफ टीम जो मैक्सिमम लोग बनाएंगे। ये मेरी मेगा ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम है। विकेट कीपर में है बेथ मूनी, बैटिंग में है अलीसे पेरी, हरमनप्रीत कौर, शेफाली वर्मा और ग्रेस हैरिस। ऑलराउंडर में है एशले गार्डनर और दीप्ति शर्मा, और बॉलिंग में है रेणुका सिंह ठाकुर, किम गार्थ, श्रेयंका पाटिल और तितस संधू। कप्तान मैंने दीप्ति शर्मा को बनाया, वाइस कप्तान मैंने अलीसे पेरी को बनाया। ये है हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग की रिस्क की टीम। हो सकता है अगर ये रिस्क सक्सेसफुल ना हो तो आपकी इन्वेस्टमेंट भी वापस ना आए। यहाँ पे एक दो चेंज कर सकते हो। अगर आप यहाँ पे रेणुका सिंह ठाकुर पे रिस्क लो तो यहाँ पे आप मेगन शूट को मौका दे सकते हो। अगर तितस संधू पे रिस्क लो तो मेगन शूट को मौका दे सकते हो, या फिर ऑलराउंडर में किसी और प्लेयर अनाबेल सदरलैंड या फिर पूजा वस्त्रकर में किसी को मौका दे सकते हो। एक एक दो दो चेंज तो आपको अपने हिसाब से करना पड़ेगा। ये मेरी Dream11 की रिस्की टीम है, ये मेरी सेफ टीम है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और एक चीज याद रखना, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम भी है और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।